कि हुपने तक हैपाइब विस्ट फिर्ष सब्बंट में पास नहीं हो पाता फेицwow हो जाता है तो इसको प्रमोट कर दिया बट उसको बैठना होeli इसंबर में उसके उसको बैठना होता है उन आग्जाम में और इसको कलियर प्लीयर करना होता है देन अगर उसकी सब्टी आती है दो से जादा सब्जिक्स में अगर फेल हो जाता है तो उसको प्रमोट नहीं किया जाता है सेकंड डियर में इसको सेकंड डियर में भेज दिया जाता है देखे दो अप टू जो है अगर दो तक में है तो भेज दिया जाता है बट दो से जादा सब Maghgis 3 सबजेट्स में इसकी पाइए है तो इसको अगर तो प्रमोट कर दिया है तो फार्सट्स परसेंपर ज्याता है एक में वी पास दिया जाता है सेकेंड एक्डियर एक्डियर EG्जाम में देख़ थिग्या होता है अगर स्टुटेंट्स जो है उसकी सप्ली आती ही राती अगर किसी सब्जेक्स में किसी की बैक आ गई या फर्स्ट यह का सबजेक्टिक्टी ही है जो भू स्टुडिन क्लिर नहीं कर पा रहा है तो उसको लाइसंस नहीं मिलता है जब तक वह उस अपनी उस बैक को धे मतलब देखी यहां फर्स्ट एर में क्या हो रहता है कि अगर आपकी सप्ली है दो सब्जेक्ट में तभी आपको प्रमोट कर दिया रहता है बट सेकंड एर एक्जाम जो है उसमें आपको क्लियर करनी ही पड़ेगी सप्ली उसकी बिन आपको क्या होगा लाइसंस नहीं मिल पा नहीं किया जाता है उसको कम से कम एक सब्जेक्ट क्लियर करना होता है बट प्रमोट होने के बाद भी सेकंड एर जो है उसको पूरा ही क्लियर करना होता है आगर उसको अपना लाइसंस चाहिए तो